दोस्तों, आजकल laptop तो हर एक बंदे के पास है, लेकिन उसका जो touchpad होता है, जो माउस वाला पैड होता है, उसको इस्तेमाल करना हम में से बहुत कम लोगों को आता है। और जब भी हमें ज्यादा माउस का इस्तेमाल करना होता है तो हम मार्केट से क्या करते हैं, एक इस प्रकार का वायरलेस या फिर यूएसबी अटैचेबल आपका माउस को परचेज कर लेते हैं। लेकिन मैं अगर आपसे ये बोलूं कि आपका touchpad जो है ना, वो इससे भी बेहतरीन काम करता है और बहुत सारी फंक्शनैलिटी को, करीब 8 से 10 फंक्शनैलिटी को आपके सिर्फ touchpad ही कंट्रोल कर सकता है। तो यकीन नहीं हो रहा ना, लेकिन ये वीडियो आपके लिए है और आपको इसमें मैं सब कुछ समझा दूंगा किस प्रकार से आप touchpad के मास्टर बन सकते हैं। तो Jai Hind दोस्तों, मेरा नाम है nirbhay, प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और प्लीज चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, इस फैमिली से आप जुड़िएगा। तब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो अगर आपको कोई भी फाइल और फोल्डर को सिलेक्ट करना होता है तो आपको अपनी सिंगल उंगली से, यानी कि एक ही उंगली से सिर्फ और सिर्फ उस फाइल और फोल्डर पर क्लिक करना होता है, यानी कि टच करना होता है और वो सिलेक्ट हो जाता है। ये आपको पता ही होगा। लेकिन अगर आपको कोई भी फाइल को, कोई भी जैसे कि टैब है, मैं यहाँ पर कोई टैब ओपन कर लेता हूँ और इस टैब को अगर आपको जूम इन और जूम आउट करना होता है तो आपको सिंपली यहाँ पर जाना होता है और आप यहाँ से जूम वाले ऑप्शन पर जाते हैं और आप इसे यहाँ से जूम करते हैं या फिर आप कीबोर्ड की मदद से करते हैं। लेकिन आप चाहे तो touchpad से भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको इस प्रकार से एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर पर पिंच इन यानी कि स्ट्रेच करना है अपनी उंगलियों को, और आप स्ट्रेच आउट यानी कि पिंच आउट भी कर सकते हो। इस प्रकार से आप अपने पूरे सिस्टम पर जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं यूजिंग touchpad. है ना, एकदम कमाल की चीज। आप सपोज कर लीजिए आपने मल्टीपल विंडोज को ओपन किया हुआ है और आपको एक विंडो से दूसरे विंडोज पर जाना है, तो किस प्रकार से जाएंगे? देखिए, आपको तीन उंगली लेनी है, तीन उंगली को आप touchpad पे लेके जाइएगा और ऊपर को स्क्रॉल अप कर दीजिएगा। स्क्रॉल अप करते ही आपके सामने डिफरेंट डिफरेंट जो भी आपके करंट में विंडोज ओपन होंगी वो आपको यहाँ पर दिखाने लगेगा। आपको जहां भी जाना है उस पर आप सिंपली क्लिक कर दीजिए। अब सपोज कीजिए आपने इन्हीं तीन उंगलियों की मदद से स्वाइप अप कर लिया और आपको वापस से बैक जाना है वहीं पर, तो आप स्वाइप डाउन भी कर सकते हैं उन्हीं तीन उंगलियों से और आप स्वाइप डाउन कर दीजिए। इस प्रकार से आप वापस पहुंच जाएंगे। अब मान लीजिए कि आप किसी फोल्डर पर या किसी ब्राउजर पर किसी टैब पर है और आपको डायरेक्टली डेस्कटॉप पर जाना होता है, तो यहां पर आपको विंडो के साथ, विंडो की के साथ डी को नहीं दबाना है। आपको सिंपली क्या करना है, अपनी तीन उंगलियों की मदद से स्वाइप डाउन कर देना है, आप डेस्कटॉप पर पहुंच जाएंगे। और आपको वापस जाना है तो तीन उंगली की मदद से स्वाइप अप कर दीजिएगा और आप वापस से उसी फोल्डर या उसी टैब पर ओपन हो जाएंगे। अब मान लीजिए आपने तीनों उंगलियों से स्वाइप अप किया, जो आपकी करंट विंडोज थी जो भी ओपन थी वो दिख गई, लेकिन आपको एक विंडो से दूसरे विंडो में स्विच करना है तो उन्हीं तीन उंगलियों से आपको स्वाइप राइट या स्वाइप लेफ्ट करना है। तो मैं स्वाइप राइट करता हूं इस प्रकार से और स्वाइप राइट और लेफ्ट दोनों कर सकता हूं। है ना कमाल की चीज। अब आप लोगों को पता होगा कि आप विंडोज में एक वर्चुअल डेस्कटॉप को भी क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स को, डिफरेंट डिफरेंट विंडोज को आप अलग-अलग डेस्कटॉप में, वर्चुअल डेस्कटॉप में ओपन कर सकते हो। उसे क्रिएट करने का सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूं। तीन उंगली लीजिएगा, touchpad पर स्क्रॉल अप कीजिएगा इस प्रकार से, स्क्रॉल अप करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, ये बना हुआ है, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। न्यू डेस्कटॉप का आपका ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। देन यहाँ पर आप डेस्कटॉप नंबर टू और चाहे तो और भी डेस्कटॉप को यहाँ पर बना सकते हैं। अब सपोज कीजिए मैं डेस्कटॉप नंबर थ्री को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मैं कोई और विंडोज को ओपन कर लेता हूँ। सो मैंने यहाँ पर ये डेस्कटॉप नंबर बंद कर लिया। अब मुझे अगर एक डेस्कटॉप से दूसरे डेस्कटॉप पर स्विच करना है, वर्चुअल डेस्कटॉप पर स्विच करना है, सो मुझे अपनी चार उंगली लेनी है और स्वाइप लेफ्ट और स्वाइप राइट करना है। चार उंगली लीजिएगा, स्वाइप राइट कर दीजिएगा, दूसरे डेस्कटॉप पर स्विच हो गया। स्वाइप और राइट कीजिएगा, तीसरे डेस्कटॉप पर स्विच हो गया। इसी प्रकार से आप लेफ्ट भी कर सकते हैं, लेफ्ट कीजिएगा, अगला डेस्कटॉप और फिर अगला डेस्कटॉप। तो इस प्रकार से आप डेस्कटॉप पर स्विच भी कर सकते हैं। Windows 10 और windows 11 में आपके लिए एक ऑप्शन दिया गया है सर्च बार का, जिसे आप कॉर्टाना भी बोलते हैं। उसको ओपन करने के लिए सिंपल तरीका है, आपको टास्क बार पे नहीं जाना है, आपको अपनी तीन उंगली का इस्तेमाल करना है और किसी किसी में दो उंगली का भी इस्तेमाल होता है। सिंपली आपको ये टैप करना है, तीन उंगली को लीजिए, टैप कर दीजिए, सर्च बार आपका ओपन हो जाएगा, कुछ भी सर्च कीजिए और ओपन हो जाएगा। है ना कमाल की चीज। और इस चीज को आप इससे नहीं कर सकते थे। अब काफी लोगों की दिक्कत ये होती है कि उन्हें स्क्रॉल अप और स्क्रॉल डाउन बहुत बार करना पड़ता है। तो माउस में तो भैया एक प्रकार से स्क्रॉल व्हील होता है, इसको आप ऊपर नीचे करती दीजिए और आपका जो विंडो है, जो आपका पेज है, वो स्क्रॉल अप और स्क्रॉल डाउन होता रहेगा। लेकिन आप touchpad की मदद से भी काम कर सकते हैं। दो उंगली का इस्तेमाल है भैया, दो उंगली का यूज कीजिए। और अगर आप स्क्रॉल को डाउन करना चाहते हैं तो इस दो उंगलियों को ऊपर लेके जाइए, आपका स्क्रॉल डाउन हो जाएगा। अगर आपको स्क्रॉल अप करना है तो दो उंगलियों को लीजिए और स्क्रॉल डाउन कर दीजिए कुछ इस प्रकार से। आशा है आपको वीडियो में मजा आया होगा और वीडियो पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर सकते हो। और इस फैमिली से जुड़ने के लिए प्लीज सब्सक्राइब करके जाइएगा। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, अगली वीडियो में आपसे फिर से मिलते हैं। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, Jai Hind.